आपके मन और अजन पर अब नहीं लगेगा कोई प्री स्टापलस के बहतरीन छोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टापलस के यूट्यूब पेज को अगर तुम्हें मक्षिका परी की मदद चाहिए तो तुम्हें हम में से उस मक्षिका परी को पहचानना होगा जिसके पास तुम्हारे मुनने की सारी शक्ति है और उसके लिए तुम्हारे पास सिब तब तक का समय है जब तक ये फूल पूरी तरह से खिल नहीं जाता जब तक का समय है इसके हिसाब से तो उन लोगों को यहीं आना चाहिए था फिर वो लोग अभी तक पहुंचे क्यों नहीं हम यहीं है बस तुम्हारा इंतजार कर रहे थे मैं जानता था कि तुम यहां जरूरा होगे बल्कि वो डाइरी भी मैंने जान बूच कर वहां छोड़ी थी ताकि उसे पढ़के तुम हमारा पीछा करते होगे यहां आजाओ अभे असूर के नाती हम तो आज तुम को फिर से पपू बना दी मख्षी का बढ़ी और मैं जानता हूँ कि हूप आप मुझे मेरे मुन्ने को ठुड़ने में मेरी मतद कर सकती है क्यूकि उसकी शक्तिया आपके पास है ईप लीज मेरी मतद कीचे उज ही मेरे बेटे के पास ले चलिये मेरी मतद कीचे अगर तुम्हें मक्षिका परी की मदद चाहिए तो तुम्हें हम में से उस मक्षिका परी को पहचानना होगा जिसके पास तुम्हारे मुनने की सारी शक्ति है और उसके लिए तुम्हारे पास सिब तब तक का समय है जब तक इस पूल पूरी तरह से खिल नहीं जाता जाता है जै तुम्हारे जैसे है मैं में से उस मक्षिका परी को कैसे मैं जानूगा जिसके पास मेरे मुनना की शक्ति है पुपी इन्हें कम समय मैं यही चाहिए था ना तुम्हें इसी के लिए अमारा पीछा करते हुए यहां है हुआ ना तु सोच क्या रहे हुआ ले लो तुम्हारी ही है तुम सोच रहे होगे कि यह कील मैंने इतनी आसानी से तुम्हें वापस क्यों कर दी क्योंके मैं अपने परिवार को खत्रे में नहीं डाल सकता इन दोनों बच्चों से गलती हो गई कि यह नोंने तुम से दुश्मने ले यह नही जानते कि तुम कि इतने खतर्माक हो ताके उसे पढ़कर तुम यहां सको मैं जानता हूं कि मैंने तुम्हें यहां दोके सिपलाया लेकि तुम्हें नुकसान पहुचाने के लिए नहीं बलकि तुम्हारी अमानत तुम्हें वापस लोटाने के लिए अब तुम्हें तुम्हारी इमानत वापस मिल गई है इसलिए प्लीज हमारा पीछा चोड़ दो और अपनी दुनिया में वापस चले जाओ चले अब हमारा पीछा क्यों कर रहे हो तो मैंने कहाना हमारा तुमसे कोई लेना देना नहीं है प्लीज हमारा पीछा करना छोड़ दो हमारी जिंदगी से चले जाओ देखो अगर तुम्हें हम पर भरोजा नहीं है तो तुम हमारी मेमरी मिठा सकते है इसा करने से ना हमें तुम याद रहोगे और ना तुम्हारे बारे में कोई इंफोमेश और फिर हम तुम्हारे लिए कोई खत्रा नहीं होंगे कुम्हारे लिए सकत्राथ है कॉरेट शचाओ अपका प्लान सचसफूल रहा? अरे सक्सेस्टूल अरे वो असुरांज करना थी वहम लोग चोमू बना दियाद अगर मेरे कुनली में मेरा आंथ तेरे हाथो लिखा है तो तुम्हारे कुनली में तुम्हारा आंथ मेरे हाथो लिखा है मैंने सोचा था मैं मक्षी का पड़ी को ही मार देते, ताकि तुम्हे तुम्हारी शक्तिया कभी वापस ना मिले, लेकिन असा हो नहीं पाया जानते हो क्यों? क्योंकि तुम्हारा अंथ मेरे हाथों लिखा है, इसलिए उस दिन मक्षी का बच गई, अब तुम नहीं बच पाओगे, क्योंकि तुम्हारी मौत में ही मेरी जिंदगी है यह भूलतो के लही वाला, और कोई जारा नहीं है, मुझे अपनी दावन शक्तियों का इस्तमाल कर नहीं होगा मुझे अपनी जानती है इसका मतलब, आप ही वो मक्षी का परिय जिसके पास मेरे मुन्ने की शक्तिया है बिल्कुल सही पैचाना, मैं जानधी भी तुम गुरे नहीं हूँ, इसलिए मैं तुमствен मुझे नहीं डरिः तो क्या आप, आप मुझे मेरे मुन्ने को दोड़ने में मेरी मतत करेंगी नाप? प्लीज मेरी मतत कीज़। अखिर मुछना ने अपने अंत का अंत कर ही दिया पताईए वह असुर का नाती पूरा गोचु निकला है सावी, आया था सासुरा हम लोगों की यादास मिठाने के लिए और खुद ही की यादास मिठाकर के हम यहां से भाग गया है और तोर सावी, तुम देखी, तुम राक्षा स्किल भी नहीं लेके गया हूँ हाँ भई तो इतना खुश होने की जरूत नहीं है खत्रा भी टला नहीं है अमें उस रोहिनी नक्षातर बाली लड़की को टूना है उस तक पहुचना है अगर अगर महा शिवरातरी की आरती नहीं हुई तो फिर हमें कैसे पता चलेगा उस लड़की के बारे में? मतलब, रिवांसी जी आपके पास कौनो दूसरा तरीका नहीं है? शिवलिंग को वापस लाने का? नहीं, बारत शिवलिंग को वापस लाने का तरीका मैं नहीं जानता है और इसा पॉसिबल है भीया, नहीं बता नहीं आया नहीं भता रखाणा। हापको नहीं पता है? अपको नहीं बता तो फिर, किसे बता है? दिव्या को माह को? मुझ से अअलग होने के बाद, दिव्या कुछ दिनों तक यहीं रही थी और उन दुनों में उसने जो भी रिसर्च किया था उसे उसने यहीं पर चुपा के रखा था नो सकता है कि पारज शिबलिंग को वापस लाने का तरीका भी उसने यहीं कहीं लिखकर रखा होगा स्टापलास के यूट्यूब पेज पर आने के लिए आपका धन्यवाद अपने फेवरिट शोज देखने के लिए सब्सक्राइब तो स्टापलास यूट्यूब पेज और हिट था बेल आइकन